तो सभी को पता होगा कि अंकोर वाट कहाँ पर स्थित है। ऑप्शन डी, कंबोडिया में। निम्नलिखित में से किस सिख गुरु ने गुरुमुखी प्रारंभ की? तो ये प्रारंभ की थी ऑप्शन डी, गुरु अंगद ने। निम्न में से किसने महात्मा गांधी को आदेशित किया था कि वह भारत में प्रथम वर्ष खुले कान पर मुंह बंद कर व्यतीत करें? तो इसका हो जाएगा ऑप्शन डी, गोपाल कृष्ण गोखले। अगला है, निम्नलिखित में से वह इस्पात संयंत्र कौन सा है जिसकी स्थापना द्वितीय योजना के दौरान नहीं की गई थी? तो ऑप्शन ए, बोकारो। किस संविधान संशोधन ने केंद्रीय मंत्रियों की संख्या को लोकसभा के कुल सदस्यों की संख्या के पंद्रह प्रतिशत पर सीमित कर दिया है? ऑप्शन बी, इक्यानवा। वर्ष उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद निम्नलिखित में से किस राज्य को भारत के संघ के साथ बलपूर्वक मिलाया गया? तो ऑप्शन ए, हैदराबाद। निम्नलिखित में से कौन भारत के संविधान द्वारा प्रदत्त छह मूल अधिकारों में से नहीं है? तो ऑप्शन है बी, विरोध का अधिकार। जब एक ही व्यक्ति को दो या दो से अधिक राज्यों का राज्यपाल नियुक्त किया जाता है तो उस राज्यपाल को दे उपलब्धियां और भत्ते होंगे। ऑप्शन डी, इसे उन राज्यों के बीच ऐसे अनुपात में आवंटित किया जाएगा जैसा राष्ट्रपति आदेश द्वारा अवधारित करें। भारत के प्रत्येक नागरिक का कर्तव्य होगा प्राकृतिक पर्यावरण का संरक्षण एवं सुधार। यह कथन भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद से संदर्भित है? तो ऑप्शन बी, अनुच्छेद इक्यावन ए, अनुच्छेद इक्यावन ए। निम्न में से कौन सा सार्वजनिक व्यय पर संसदीय नियंत्रण का अंग नहीं है? तो ऑप्शन बी हो जाएगा भारत का नियंत्रक व महालेखा परीक्षक। क्वेश्चन कर लेते हैं। क्वेश्चन क्या कहता है? भारत सॉरी समुद्र में प्लवन करते हुए आइसबर्ग का कितना भाग समुद्र की सतह से ऊपर होता है? तो ये हो जाएगा ऑप्शन ए, एक बटा नौ भाग, नौवें भाग का एक हिस्सा। निम्न में से किसने कहा था अच्छा शासन सुशासन का स्थानापन्न नहीं है? तो ऑप्शन सी, स्वामी दयानंद।
अगला है त्रिपुरा संकट की समाप्ति के बाद कांग्रेस का अध्यक्ष किसे चुना गया? तो ये हो जाएगा ऑप्शन सी, राजेंद्र प्रसाद को चुना गया। सर्वाधिक जैव विविधता पाई जाती है तो सर्वाधिक जैव विविधता किसमें पाई जाती है? ऑप्शन ए, शांत घाटी में पाई जाती है। निम्नलिखित में से कौन सा एक भारत में जनसंख्या वृद्धि का प्रतिफल नहीं है? तो ऑप्शन डी, जंगली जानवरों में अभिवृद्धि। निम्नांकित में से किसने सुझाव दिया कि स्वतंत्रता प्राप्ति के पश्चात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस को समाप्त कर दिया जाए? तो देखिए इसका क्या होगा, इसका हो जाएगा आपका ऑप्शन सी, महात्मा गांधी ने। बांग्लादेश में गंगा नदी को किस नाम से जाना जाता है? Option B, Padma. Salim Ali राष्ट्रीय उद्यान कहाँ पर स्थित है? तो ऑप्शन बी, जम्मू और कश्मीर। भारत का सर्वाधिक खनिज संपन्न शैल तंत्र है तो ऑप्शन डी हो जाएगा धाड़ सॉरी धारवाड़ तंत्र। निम्नांकित में से कौन सा विश्व का सबसे बड़ा पोताश्रय है? तो ऑप्शन डी, न्यूयॉर्क। शून्य अंश अक्षांश तथा शून्य अंश देशांतर अवस्थित है तो ये है ऑप्शन ए, अटलांटिक महासागर में। अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर मेसाबी रेंज जिस उत्पाद के लिए जाना जाता है तो ऑप्शन सी, लौह अयस्क। संचार उपग्रह वायुमंडल में किस स्तर में अवस्थित किए जाते हैं? तो ऑप्शन ए, बहिर्मंडल में, सॉरी इसका हो जाएगा आयन मंडल में। बहिर्मंडल तो एक्सोस्फीयर हो जाएगा जो कि बहुत ज़्यादा बाहर हो जाता है अंतरिक्ष में सीधे, तो आयन मंडल हो जाएगा आपका ऑप्शन सी। कौन सा संवैधानिक संशोधन राज्यों से चुने जाने वाले लोकसभा के सदस्यों की संख्या बढ़ाने से संबंधित है? ऑप्शन सी, सातवां और इकतीसवां। निम्न में से कौन संविधानेतर संस्था है? तो ऑप्शन सी, नीति आयोग। भारतीय संविधान की अस्पृश्यता उन्मूलन से संबंधित अनुच्छेद है तो ऑप्शन सी, अनुच्छेद सत्रह। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज में चक्र किसका प्रतीक होता है? तो ऑप्शन ए, स्वतंत्रता का।
साइलेंट स्प्रिंग के लेखक हैं तो साइलेंट स्प्रिंग के लेखक कौन है? तो रसेल कार्सन। निम्न में से कौन वायुमंडलीय ओजोन परत के क्षरण के लिए सबसे अधिक उत्तरदायी है? तो ऑप्शन बी क्लोरोफ्लोरोकार्बन गैसें, सीएफसी गैसें। डॉप्सन इकाई का प्रयोग किया जाता है तो ऑप्शन सी ओजोन परत की मोटाई नापने में। सत्यमेव जयते शब्द किस उपनिषद से लिए गए हैं? तो ऑप्शन ए मुंडक उपनिषद। मुगल प्रशासन के दौरान जिले को किस नाम से जाना जाता था? तो ऑप्शन डी गवर्नमेंट, सरकार के नाम से। भारतीय इतिहास के मध्यकाल में बंजारे सामान्यतः कौन थे? बंजारे मध्यकाल में जो थे वो सामान्यतः थे व्यापारी। प्रसिद्ध कवि अमीर खुसरो निम्नांकित में से किस बादशाह के दरबार से, दरबार में संबद्ध थे? तो ऑप्शन बी गयासुद्दीन बलबन। आज़ाद हिंद फौज का प्रथम सेनापति था। तो ऑप्शन ए मोहन सिंह। मिश्रित अर्थव्यवस्था का अर्थ है ऑप्शन बी जहां राष्ट्रीय अर्थव्यवस्था में सार्वजनिक क्षेत्र के साथ साथ निजी क्षेत्र भी विद्यमान हो। आश्रय बीमा योजना का उद्देश्य है तो ऑप्शन डी ऐसे कामगारों को जो बेरोजगार हों, हो गए हों, सामाजिक सुरक्षा उपलब्ध कराना। यूरो राष्ट्रीय मुद्रा है तो यूरो कहाँ की मुद्रा है? तो यूरोपीय संघों के केवल बारह राज्यों की। शंकरपुर नामक जगह पर टेलकॉम स्टेटाइट सोप स्टोन खनिज पाया जाता है, वह बिहार के किस जिले में स्थित है? तो ऑप्शन डी हो जाएगा मुंगेर। केरल राज्य के राजकीय उभयचर प्रतीक रूप में किसे नामित किया गया है? तो ऑप्शन ए बैगनी मेढक। गाइस कुछ करेंगे साइंस के कुछ क्वेश्चन, जिसमें पहला है प्रेशर कुकर में खाना कम समय में पकता है क्योंकि? ऑप्शन सी अधिक दाब के कारण उबलते पानी का जो ताप है, टेम्परेचर जो है वो बढ़ जाता है। कार चलाते समय अपने पीछे के यातायात को देखने के लिए आप किस प्रकार के दर्पण का उपयोग करना चाहेंगे? तो ऑप्शन डी उत्तल दर्पण। एक स्वस्थ मनुष्य के शरीर का ताप होता है तो सैंतीस डिग्री सेल्सियस।
विद्युत ऊर्जा को यांत्रिक ऊर्जा में बदलने वाली युक्ति है ऑप्शन सी विद्युत मोटर। सबसे कम वेवलेंथ तरंग दैर्ध्य वाला प्रकाश होता है तो ऑप्शन डी बैगनी। आकाश नीला प्रतीत होता है क्योंकि मेन रीजन है ऑप्शन डी वातावरण में वायु कण सूर्य किरणें विकिरणित करते हैं। ट्यूबलाइट में निम्न दाब पर कौन सी गैस भरी जाती है? तो ऑप्शन सी नाइट्रोजन एवं नियॉन। रासायनिक दृष्टि से सिंदूर क्या होता है? तो सिंदूर जो होता है ऑप्शन सी मर्क्यूरिक सल्फाइड होता है। अगला है गैसोहाल है, तो गैसोहाल क्या होता है? तो गैसोहाल है option A ethyl alcohol plus petrol. निम्नलिखित गैस मिश्रणों में से कौन सी गैस वेल्डिंग के लिए प्रयुक्त की जाती है? ऑप्शन बी ऑक्सीजन तथा एसिटिलीन। अशुद्ध जल से बड़ी मात्रा में पेयजल तैयार किया जाता है तो ऑप्शन डी निथार कर। निम्नांकित में से कौन एक बुलेट प्रूफ जैकेट बनाने में प्रयोग किया जाता है? तो ऑप्शन ए रेशेदार कांच। स्टेनलेस स्टील बनाने के लिए लोहे में क्या मिलाया जाता है? तो ऑप्शन डी क्रोमियम और निकल। जल के लिए पीएच मान होता है तो जल के लिए पीएच मान कितना होना चाहिए? लगभग सात। पानी की स्थायी कठोरता के लिए निम्न में से कौन उत्तरदायी है? तो ऑप्शन ए कैल्शियम और मैग्नीशियम के क्लोराइड्स व सल्फेट, कैल्शियम मैग्नीशियम। भोजन विषाक्तता का कारण होता है तो भोजन विषाक्तता का कारण क्या होता है? Option B Salmonella bacilli. Thalassaemia के रोगी में शरीर निम्न के संश्लेषण की क्षमता नहीं रखता तो ऑप्शन सी हो जाएगा हीमोग्लोबिन। स्वस्थ मनुष्य का रक्तचाप सिस्टोलिक व डायस्टोलिक होता है तो स्वस्थ मनुष्य का कितना होता है? ऑप्शन ए 180 सॉरी 120 हाई होता है और बटे 80, 80 जो होता है वो लो होता है। दंत क्षय का मुख्य कारण है मुख के भीतर होने वाले जीवाणु बा ऑप्शन बी कार्बोहाइड्रेट के खाद्य कणों के मध्य अंतर्व्यवहार। शीत भंडारों में फलों तथा साग सब्जियों का अपघटन।
ऑप्शन डी धीमा हो जाता है। अगला है पैलियो वनस्पति के अंतर्गत अध्ययन करते हैं। ऑप्शन डी ना तो जंतु जीवाश्म का, ना शैवाल का, ना ही फफूंदी का, तो आपका आंसर हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। अगला है एच आई वी एड्स रोग नहीं फैलता है, तो ऑप्शन सी मच्छर के काटने से। अगला है निम्नलिखित में से किसमें सुमेल है? सही वाला बताना है। ऑप्शन बी पीलिया जो है वो यकृत को प्रभावित करता है। और मोतियाबिंद के द्वारा अगर देखा जाए तो ये आंखें प्रभावित करती हैं मोतियाबिंद। और टाइफाइड जो है, टाइफाइड जो प्रभावित करता है वो आंतों को करता है, आंत, टाइफाइड के लिए हो जाएगा आंत। और निमोनिया जो प्रभावित करता है वो करता है फेफड़ों को, फेफड़ा। निम्नलिखित में से कौन सा तत्व पौधों के विकास के लिए आवश्यक नहीं है? तो ऑप्शन है सोडियम। बाकी के हैं जैसे कि पोटेशियम है, मैग्नीशियम है, कैल्शियम है, ये तीनों आपके आवश्यक हैं पौधे के विकास के लिए। कोई कण एक समान गति पर कैसा होना चाहिए? तो उसका वेग एक समान हो सकता है। रेडियो संचार में प्रेषण एंटेना द्वारा उत्सर्जित संकेत प्रतिबिंबित होते हैं। ऑप्शन सी आयनोस्फीयर पर, आयनोमंडल पर। अगला है शरीर के साथ संपर्क में आने पर स्पिरिट ठंडी अनुभूति देती है क्योंकि यह ऑप्शन सी अत्यंत बाष्पशील है इसलिए। एथिलीन जब पोटेशियम परमैंगनेट के तनु क्षारीय विलयन के साथ क्रिया करती है तो क्या बनाती है? तो ऑप्शन सी हो जाएगा एथिलीन ग्लाइकोल बनाती है। शरीर में सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि निम्न में से कौन सी है? ऑप्शन ए अवटु या कह सकते हैं थायराइड। अगला है इंसुलिन का आविष्कार किसने किया? तो इंसुलिन का आविष्कार किया था एफ वेंटिंग ने। कुछ और क्वेश्चन करेंगे जिसमें पहला है भारत का संविधान जो है ये कब लागू हुआ था? तो देखिए भारत का संविधान लागू हुआ था 26 जनवरी 1950 में। सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर कौन सा था? तो सिंधु घाटी सभ्यता का पत्तन नगर था ऑप्शन सी लोथल, जो कि आपका पड़ता है गुजरात। क्षेत्रफल की दृष्टि से विश्व का सबसे छोटा देश कौन सा है? Option B Vatican City. Ramon Magsaysay पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? तो ऑप्शन बी विनोबा भावे। संयुक्त राष्ट्र संघ की स्थापना कब हुई थी? तो 24 अक्टूबर 1945।
अवरक्त किरणें, इंफ्रारेड रेस क्या हैं? तो विद्युत चुंबकीय तरंगें होती हैं। डायनेमो परिवर्तित करता है तो डायनेमो क्या परिवर्तित करता है? यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में। मैकेनिकल एनर्जी को को किसमें कन्वर्ट करता है? इलेक्ट्रिकल एनर्जी में। मानव शरीर की सबसे बड़ी ग्रंथि कौन सी है? यकृत। अगला है, गोबर गैस में मुख्य रूप से पाई जाती है तो गोबर गैस में मुख्य रूप से क्या पाई जाती है? मीथेन, सी एच फोर। निम्नलिखित में से कौन सा संसार का सबसे बड़ा जंतु संघ है? Option A, Arthropoda. अगला क्वेश्चन है, दो संख्याओं का मासा आपका दिया हुआ है छः। एच सी एफ दो संख्याओं का कितना दिया हुआ है? छः दिया हुआ है। और एल सी एम मतलब लासा जो दिया हुआ है वो 108 दिया हुआ है। और एक संख्या ए बराबर मान लेते हैं बारह है, तो दूसरी संख्या बतानी है। तो देखिए दो संख्याओं का गुणनफल क्या होता है? A into B equal to H C F into L C M. इसमें वैल्यू पुट करेंगे, ए की वैल्यू हमें पता है बारह है, बी की वैल्यू बतानी है, और एच सी एफ कितना है छः, एल सी एम कितना है एक सौ आठ। बारह से काटेंगे, बारह नीमा एक सौ आठ, तो बी बराबर कितना हो जाएगा? नौ छः का चौवन। Option B is right answer. Question है आपका, यदि एक मोटर नौ सेकेंड में सौ मीटर चलती है, टाइम आपका टी बराबर है नौ सेकेंड और दूरी डी बराबर कितनी है सौ मीटर, तो इसकी चाल हमें किलोमीटर प्रति घंटा में बतानी है। तो चाल बराबर क्या होता है? दूरी बटे समय। दूरी कितनी है? हंड्रेड, समय कितना है? नौ सेकेंड। ये मीटर पर सेकेंड में, तो मीटर पर सेकेंड को किलोमीटर प्रति घंटा में कन्वर्ट करने के लिए अठारह बटे पाँच का मल्टीप्लाई करेंगे, तो नौ दूनी अठारह, दो ये हो जाएगा, पाँच से ये काटेंगे तो एस बराबर कितना हो जाएगा? बीस इंटू दो, मतलब आपका आ जाएगा चालीस किलोमीटर प्रति घंटा। Option B is right answer. अगला है, यदि x minus one upon x equal to पाँच, तो x square plus one upon x square की वैल्यू क्या होगी? तो हमें पता है x minus one upon x equal to पाँच है, तो हमें x square plus one upon x square बताना है। तो दोनों पक्षों का हम लोग क्या कर देंगे? दोनों तरफ का स्क्वायर कर देंगे। तो ए माइनस बी का होल स्क्वायर ये होगा, तो एक्स स्क्वायर ये हो जाएगा plus one upon x square minus two a b, तो एक्स से एक्स कट जाएगा तो बचेगा दो, इज इक्वल टू आपका आ जाएगा पच्चीस। तो आपका x square plus one upon x square is equal to पच्चीस प्लस दो, तो आपका आंसर कितना आ जाएगा? सत्ताईस। Option C is right answer. अगला क्वेश्चन है four x plus five y equal to चौदह तथा एक्स माइनस फाइव वाई बराबर सोलह, तो एक्स और वाई के मान बताने हैं। तो लिख देते हैं four x plus five y is equal to चौदह। सेकेंड समीकरण है एक्स माइनस फाइव वाई, तो इस सेकेंड समीकरण में चार से मल्टीप्लाई करेंगे दोनों पक्षों में, तो ये हो जाएगा फोर एक्स माइनस बीस वाई इज इक्वल टू सोलह पंजे अस्सी हो जाएगा आपका।
ओके गाइस, तो यहाँ से या आप ऐसे ही कर सकते हैं, दोनों समीकरण को पहले लिख लेते हैं। Four x plus five y is equal to चौदह और दूसरा समीकरण क्या है, x minus five y is equal to सोलह। तो फाइव बाई से फाइव बाई कटा तो फाइव एक्स इक्वल टू कितना हो जाएगा, सोलह और चौदह कितना होता है थर्टी, तो एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी छः। अब एक्स की वैल्यू पुट कर देंगे सेकंड समीकरण में, तो छः माइनस पाँच बाई इक्वल टू सोलह, तो फाइव बाई इक्वल टू क्या हो जाएगा, माइनस का फाइव बाई इक्वल टू सोलह माइनस छः मतलब दस, तो ये काटेंगे तो बाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी माइनस का दो, मतलब छः कामा माइनस दो, तो option D is right answer. अगला ये संख्याएं दी हुई हैं, इनकी माध्यिका बतानी है। तो इन सभी संख्याओं को सबसे पहले आरोही क्रम में लिखेंगे, मतलब छोटे से बड़े। तो सबसे छोटी संख्या आपकी हो जाएगी इकतीस, फिर हो जाएगी तिरपन, फिर हो जाएगी पचपन, फिर हो जाएगी छप्पन और फिर हो जाएगी उनसठ, फिर हो जाएगी इकसठ, फिर उनहत्तर। अब संख्याओं की संख्या देखिए, एक दो तीन चार पाँच छः सात, तो एन बराबर कितना आ जाएगा सात, मतलब विषम है। तब विषम के लिए माध्यिका क्या हो जाएगी, एन प्लस वन बटे दो पद का मान। एन कितना है सात, तो सात एक सात प्लस वन बटे दो बे पद का मान, तो मतलब आठ बटे दो चौथे पद का मान, तो चौथे पद पर क्या आ रहा है छप्पन, तो आंसर क्या हो जाएगा option B is right answer. अगला एक यानी दो वृत्तों की त्रिज्याओं का अनुपात है, आर वन बटे are to कितना है चार अनुपात पाँच या चार बटे पाँच, तो इनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा, तो क्षेत्रफल पहले के लिए क्या हो जाएगा पाई आर वन स्क्वायर, दूसरे के लिए हो जाएगा pi r two square equal to चार बटे पाँच, तो नहीं रखेंगे तो पाई से पाई कटेगा, तो आर वन की वैल्यू है चार, are to की वैल्यू है पाँच, तो चार बटे पाँच का होल स्क्वायर कर देंगे, मतलब सोलह रेशियो पच्चीस आपका आंसर आ जाएगा। Option A is right answer. आज का लास्ट है, यदि एक बेलन की त्रिज्या पाई तथा पाई नहीं होगी, यहाँ पर आर मान लीजिएगा, और ऊंचाई एच है, तो बेलन का संपूर्ण पृष्ठीय क्षेत्रफल क्या होगा, तो ये होता है टू पाई are और दूसरे कोष्टक में एच प्लस are. तो गाइस आज के इस वीडियो में इतना ही, thank you, धन्यवाद।